भारत का धर्म है वो करीब 10-11,000 साल पुराना है जो यहूदी धर्म है वो 3,000 साल पुराना है जो इसाई धर्म है वो करीब 1,900 साल पुराना है और इसलाम तो बहुत नया नया यानि 1400 साल पुराना धर्म है यह जो पस्चिम के तीन धर्म निकल के आते हैं यहूदी, इसाई और इसलाम, यह तीनों स्वर्ग और नर्ग तक जाके रुख जाते हैं, उसके आगे इनको पता नहीं, इनका द्वैत खत्म नहीं होता है, लेकिन भारत जो है उसके आगे निकल जाता है, भारत में जो राम कृष्ट की परमपरा थी, या उध्ध महावीर की परमपरा थी, वो परमपरा मुक्ष की बात करती है, और मुक्ष सिर्फ भारत में ही एक शब्द है, जो पूरी दुनिया की धर्ती पर कहीं नहीं पाया जाता, सिर्फ भारत में पाया जाता है.